मानक वर्तनी। बच्चों, हिंदी को जानने और समझने के लिए हिंदी की मानक वर्तनी के बारे में जानना बहुत आवश्यक होता है। इसलिए आज हम इसके नियमों के बारे में उदाहरण सहित जानकारी प्राप्त करेंगे। ध्यान से सुनिए। बच्चों, मानक का अर्थ है मान्य और वर्तनी का अर्थ है पद्धति या तरीका। मानक वर्तनी का अर्थ है लिखने की मान्य पद्धति। शुद्ध लेखन के लिए वर्तनी के मानक नियमों के अनुसार लिखना अत्यंत आवश्यक होता है। इसलिए हम वर्तनी के मानक नियमों का अभ्यास करेंगे। सबसे पहले इसके स्वीकृत और अस्वीकृत वर्णों को जानते हैं। सुनिए। मान्य, प्रामाणिक, स्वीकृत। अ, ख, छ, झ, ण, थ, ध, भ, श, क्ष, श्र। अन्य, अस्वीकृत। अ, ख, झ, ए, ण, भ, त्र। अ, संयुक्ताक्षर। स्वीकृत स्वीकृत। टट, ठ, डड, ड ड, द द द, ध, छ, द। हन, है, हल, ह ह ह। दय, दव, द्व द्व। तत्, त त त। दधि, दिध दिध। दम, द्व। बच्चों, अब इनके लेखन के नियमों को समझिए। पहला नियम है एक, क और फ के संयुक्ताक्षर क, फ के गोलाई वाले अंग को हटाकर लिखते हैं। इनके उदाहरण हैं दफ्तर, पक्का, मुफ़्त, चक्कर, टक्कर, मुक्त, नुक्ता आदि। दूसरा नियम है दो, ट, ड, द और ह हलंत लगाकर लिखते हैं, जैसे ट, ड, द, ह। इनके उदाहरण हैं चट्टान, इकट्ठा, पट्टा, लड्डू, बुद्ध, गद्य।
बुध, गद्य, प्रसिद्ध, अद्भुत, चिन्ह आदि। अगला नियम है तीन, संयुक्त वर्णाक्षर के साथ ई की मात्रा हलंत वर्ण से बनने वाले संयुक्ताक्षर से पहले लगाई जाती थी। इनके उदाहरण हैं बुद्धि, सिद्धि, द्वितीय, चिट्ठियाँ, बुद्धिमान आदि। बच्चों, इसका चौथा नियम है चार, खड़ी पाई वाले व्यंजनों का संयुक्त रूप खड़ी पाई को हटाकर लिखते हैं। इनके उदाहरण हैं कुत्ता, पत्ता, पत्ता, लज्जा, छज्जा, शैया, कच्चा, अच्छा, श्लोक, राष्ट्र, त्र्यंबक, व्यंजन, उल्लेख, मग्न, विघ्न, न्याय, ध्यान, सभ्य, पथ्य, लक्ष्य। बच्चों, अब हम योजक चिन्ह के प्रयोग के बारे में जानेंगे। सुनिए। योजक चिन्ह, हाइफन। विधान स्पष्ट करने के लिए योजक चिन्ह का उपयोग किया जाता है। अब इनके लेखन के नियमों को समझिए। एक, द्वंद्व समास के शब्दों के बीच योजक चिन्ह लगाकर लिखते हैं। इनके उदाहरण हैं लिखना पढ़ना, खाना पीना, खेलना कूदना, राम लक्ष्मण, शिव पार्वती, देखरेख, गोरा चिट्टा, दिन रात, बोलचाल, आठ दस, एक दूसरे, खेल कूद, माता पिता, जिठानी देवरानी, हाथ पैर। दो, अगला नियम है सा से पहले हाइफन लगाकर लिखते हैं। इसके उदाहरण हैं फूल सा, छोटा सा, जरा सा, हल्का सा, नन्हा सा, रात सा, घबराया सा, मुझ सा। अगला नियम है तीन, द्विरुक्त शब्द हाइफन लगा लिखते हैं। उदाहरण है धीरे धीरे, आगे आगे, तरह तरह, जगह जगह, रोज रोज, शिव शिव, कच कच, सच सच, भिन्न भिन्न, खी खी।
बच्चों, अब हम श्रुति मूलक य, व के नियमों के बारे में जानेंगे। सुनिए। ई, श्रुति मूलक य, व। इसका पहला नियम है एक, श्रुति मूलक य, व का प्रयोग जहाँ विकल्प से होता है, वहाँ न किया जाए। स्वरात्मक रूपों का ही उपयोग किया जाए। इसके उदाहरण हैं मानक, अन्य, कौवा कौवा, गई गई, किए किए, लिए लिए, बनाए बनाए, नई नई, हुआ हुआ, छुपाए छुपाए। अगला नियम है दो, जहाँ यह श्रुतिमूलक व्याकरणिक परिवर्तन न होकर शब्द का ही मूल तत्व हो, वहाँ वे शब्द मूल तत्व के अनुसार ही लिखते हैं। उदाहरण है अव्ययी भाव, स्थायी, दायित्व। इन्हें अव्ययी भाव, स्थायी, दायित्व न लिखें। बच्चों, अब हम अनुस्वार, अनुनासिकता के चिन्ह के नियमों के बारे में जानेंगे। सुनिए। ई, अनुस्वार या अनुनासिकता के चिन्ह, बिंदु और चंद्र बिंदु। ई अनुस्वार या अनुनासिकता, बिंदु और चंद्र बिंदु। पहला नियम है एक, संयुक्त व्यंजन के रूप में जहाँ पाँचवें अनुनासिक अक्षर के बाद उसी वर्ग के बाकी चार में से कोई भी वर्ण अक्षर हो तो एक रूपता और लेखन की सुविधा के लिए अनुस्वार का ही उपयोग करते हैं। इसके उदाहरण हैं गंगा, हिंदी, बिंदी, संध्या, ठंड, चंचल, अंग, अंक आदि। अगला नियम है दो, अगर पाँचवें अक्षर के बाद किसी अन्य वर्ग का कोई भी वर्ण आए अथवा वही पांचवा अक्षर दोबारा आए तो पांचवा अक्षर अनुस्वार के रूप में न लिखें। इसके उदाहरण हैं सम्मेलन, अन्न, वांग्मय, उन्मुख, चिन्मय, सम्मत, सम्मिलित आदि। बच्चों, अब हम उ विभक्ति प्रत्यय के नियमों के बारे में ज्ञान प्राप्त करेंगे। सुनिए।
एक, हिंदी के विभक्ति चिन्ह सभी प्रकार के संज्ञा शब्दों में प्रतिपदिक से अलग रखते हैं। उदाहरण है, श्याम ने राधा को जहाज़ में, रास्ते पर, मधु से, नदियों में आदि। अगला नियम है दो, विभक्ति प्रत्यय सर्वनाम के साथ जोड़कर लिखते हैं। उदाहरण है, मैंने, हमने, तुमने, उसने, किससे, किसने, मुझ पर आदि। इसका अगला नियम है तीन, सर्वनाम के साथ यदि दो विभक्ति प्रत्यय हैं तो उसमें पहला सर्वनाम के साथ जोड़कर और दूसरा अलग से लिखते हैं। उदाहरण है, आप में से, उसके लिए, इनमें से आदि। बच्चों, मानक वर्तनी के अध्याय में मानक शब्द का अर्थ समझाया गया है। मानक का अर्थ है मान्य और उच्चारण का अर्थ है उच्चार करने की या बोलने की पद्धति। पहले मनुष्य बोलता है और बाद में लिखता है, इसलिए हमें मानक उच्चारण की तरफ़ ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि जैसा उच्चारण करेंगे या जैसा बोलेंगे उसी तरह लिखा जाएगा। उच्चारण सही ढंग से किया गया तो सही लिखा जाएगा, गलत ढंग से होगा तो स्वाभाविक रूप से गलत लिखा जाएगा। निम्नलिखित मानक उच्चारण को पढ़िए। मानक उच्चारण का पहला नियम है, एक, अंतिम अ का उच्चारण लोप हो जाता है। इसके उदाहरण हैं किताब, किताब, आज, आज, वाहन, वाहन, राज, राज, रात, रात। मानक उच्चारण का दूसरा नियम है दो, अंतिम वर्ण पूर्ण का उच्चारण करते समय अ का उच्चारण लोप हो जाता है। इसके उदाहरण हैं गलती, गलती, झगड़ा, झगड़ा, जनता, जनता। इसका अगला नियम है तीन, शब्दों में अ के बाद दीर्घ स्वरयुक्त अक्षर हो तो अ का उच्चारण लोप हो जाता है। इसके उदाहरण हैं बर्बाद, बर्बाद, दरवाज़ा, दरवाज़ा, बरसात, बरसात। बच्चों, अब अगला नियम सुनिए।
चार, अकारांत शब्द का अंतिम वर्ण व्यंजन युक्त संयुक्ताक्षर हो तो अ का पूर्ण उच्चारण होता है। इसके उदाहरण हैं सतत्व, ततत्व, महत्व, शुद्ध, व्याप्त, वृद्ध, बुद्ध, मनुष्य, सूर्य, दंदव्य। इसका अगला नियम सुनिए। पाँच, अंतिम य से पहले ई या उ आने पर अ का उच्चारण पूर्ण होता है। इसके उदाहरण हैं भारतीय, राष्ट्रीय, आत्मीय, स्वीय, राजसूय, पूजनीय, श्रवणीय, अनुकरणीय। अगला नियम है छह। री का उच्चारण री की तरह होता है। इसके उदाहरण हैं मातृभूमि, मातृभूमि, अमृत, अमृत, ऋण, ऋण, कृष्ण, कृष्ण, श्रृंगार, श्रृंगार, ऋषि, ऋषि। बच्चों, इसका अंतिम नियम है सात। ज्ञ का उच्चारण ज्ञ की तरह होता है। इसके उदाहरण हैं आज्ञा, आज्ञा, ज्ञान, ज्ञान, ज्ञ, यज्ञ, यज्ञ, ज्ञानदेव, ज्ञानदेव। बच्चों, इस प्रकार आपने हिंदी मानक वर्तनी के बारे में विस्तार से उदाहरण सहित जानकारी प्राप्त की। अब इन नियमों के अनुसार लेखन अभ्यास करके अपने ज्ञान का विस्तार करें।